एक अमरीतन स्याह फार्म, सिंगर, डांसर, दे किंग ओफ न्यूजिक, माइकल जैक्सन जी आज हम बात करने चारे हैं माइकल जैक्सन के बारे में माइकल जैक्सन एक ऐसा इंसान जो नजाम फितरत को शिकस्त देना चाहता था उसे चार चीजों से सक्त नफरत थी, उसे अपने स्याह रंग से नफरत थी, वो बोरों की तरह दिखाई देना चाहता था उसे गुम्नामी से नफरत थी, वो दुनिया का मशूर तरीन शक्स बनना चाहता था उसे अपने माजी से नफरत थी, वो अपने माजी को अपने आप से खुरच कर अलग कर देना चाता था उसे आम लोगों की तरह 70-80 वरस में मर जाने से नफरत थी, वो डेर सो साल तक जिन्दा रहना चाता था वो एक ऐसा अगलुकार बनना चाहता था जो 150 साल की उमर में लाखों लोगों के सामने डांस करे अपना आखरी गाना गाए 25 साल की गर्लफरेंड के मार्टे पर गुसा दे और कुरोडो मदाहीन की मजूधी में दुनिया से उचसत हो जाए माइकल जैट्सन की आने वाली जिंदगी इन चार हाइशों की तक्मी में बुसर कुई उसमें 1982 में अपना तुसरा एलबम ठ्रिलर रांच किया ये दुनिया में सबसे ज्यादा पिकने वाला एलबम था एक माह में इसकी साड़े 6 करोर कापिया फरोग थोई थी ये गिनिस बुक ओफ वर्ल्ड रिकॉर्ड का हिस्सा बन गया था माइकल जैट्सन अब दुनिया का मश्हूर तरीन घुलुकार बन चुका था उसने घुमनामी को शिकस्त देंगी थी माइकल ने इसके बाद अपनी स्याह जिल्द को शिकस्त देने का फैसला किया और प्लास्टिक सर्जरी शुरू करा दे अमरीका और जूरप के 55 चोटी के प्लास्टिक सर्जन्स की धिदमात हासिल की यहां तक के 1987 तक माइकल जैक्सन की सारी शक्नों सूरत जिल्द नकूश और हरकातों सकनात तबदील हो गए स्याह फार माइकल जैक्सन की जगा गोरा चित्रा और निस्वानी नकूश का मालिक एखुबसूरत माइकल जैक्सन दुनिया के सामने आ गया यू इसने अपनी स्याह रंगत को भी शिकस्त दे दी उसके बाद माजी की बारी आई माइकल इसने अपनी माजी से तालु कर लिया उससे बाद एक्टन कर लिया उसे अपने अड्रेसष तब दील कर ली उसने करा एपर बोरे मावाफ हासिStद लिया और थे तुमाम परानी दोस्तों से भी जान चुडा लिए इन तुमाम अगत दुरान जहां वो अकेला होता च्या ग जिसने भुद को मशूर करने के लिए एल्विस प्रिसले की बेटी लीजा मेरी प्रिसले से शादे कर लिए इसने यूर्प में अपने बड़े-बड़े मजस्में भी लगवा दिये और उसने मसनुई तरीका तौलीद के जरीए एक नर्स डिबीरू से अपना पहला बेटा प्रिंस माइकल भी पैदा कर लिया डिबीरू के बतन से उसकी बेटी पैरिस माइकल भी पैदा हुई इसकी ये कोशिश भी कामयाब हो गई उसमें बड़ी हद तक अपने माज़े से भी जान चुडा ली लहाज़ अब इसकी आखनी कोशिश की बारी थी वो डेर सो साल तक जिन्दा रहना चाता था माइकल जैंकशन तबीन उमर पाने लिए दिल्चस्ट अहरू करता था वसलन वो राध को ऑकसीजन के टैट में सोता था वो जरह सीन वाईरस और भीमार्यों के احसराग से बचने के लिए दस्ताने पहन कर लोगों से हाथ मिलाता था वो लोगों में जाने से पहले मूँ पर मास्क चड़ा लेता था, वो महसूस हुराग खाता था और उसने मुस्किल तोर पर डॉक्टर मुलाजिम रखे हुए थे यह डॉक्टर हुजाना उसके जिसन के एक एक हिसे का मौइना करते थे उसकी खुराग का हुजाना रिबॉर्टरी टेस्ट भी होता था उसका स्टाफ उसे रुजाना वर्जिश भी करवाता था उसमें अपने लिए फाल्तू फित्रों, गुर्तूं, आंकों, दिल और जिगर का बंदोबस्त भी कर रखा था ये वो डोनर थे जिनके दुमां महराजात माइकल उठा रहा था और उन डोनर्स से बवक्ते जरूरत अपने अजाई से अप्या कर देना चाहते थे चराज से इसे यकीन था कि भीर सो साल तक जरूर जिया रही था लेकिन फिर 25 जून की रात आई उसे सांस लेने में दिश्वारी पेश आई उसकी डॉक्टर्स ने मुलक बर की सीनियर्स डॉक्टर को उसकी रहाईशकार पर जमा कर लिया ये डॉक्टर्स उसे मौत से बचाने के लिए कोशिश करते ले लेकिन नाकाम होगे तो असबताल ले गए वो शक्स जिसने डेट सो साल की मनसूबा बंदी कर रखी थी जो नंगे पाउं जमीन पर नहीं चलता था जो किसी से हाथ मिलाने से पहले दस्ताने चड़ा लेता था जिसके गर में रुजाना जरासीन को शजवियाद चिड़की जाती थी और जिसने 25 बरस तक कोई ऐसी चीज नहीं खाई थी जिससे ट्रॉक्टों ने इसे मना किया हूँ वो शक्स सिर्फ पचास साल हुमर में और सिर्फ तीस मिनट में इंतकाल कर गया उसकी रूख चुटकी के दुरानिये में जिसम से परवास कर दे माइकल जेक्सन के इंतकाल की हबर गूगल पर दस मिनट में आठ लाख लोग होने पड़ी यह गूगल की तारीख का रिकॉर्ड था और इस हैवी ट्रेफिक के वज़ज़ से गूगल का सिस्टम बैट गया और कंपनी को 25 मिन तक अपने सारफियं से माजरत करना पड़े माइकल जेक्सन का पोस्पार्टम हुआ तो पटा चला कि बहुत ज्यादा है थ्यार की वज़ज़ा से इसका जिसम धांचा बर चुका था वह सरसे घंजा हो चुका था उसकी परसुनिया तूटी हुए थी उसके कॉल ही कंदे परसुनियों और टांगों पर सुनियों के बेतहाशा निशान थे वह प्लास्टिक सरज़री की वज़ज़ से पेंट तिलर्स का महताच हो चुका था चनाच्छे वह रुज़ाना माइकल जैक्सिन की मौत एक एलान है दोस्तों इनसान पूरी दुनिया को फटा कर सकता है लेकिन वह अपने मुकद्र को शिकस्त नहीं दे सकता वह मौत या इस मौत को लिखने वाले का मुकाबला नहीं कर सकता चनाचा कोई रॉक स्टार रोट या फिरोन वह दो मंग मती के बूद से नहीं बच सकता वो मौत को शिकस्त नहीं देख सकता लेकिन हैरत यह है कि हम माइकल जैक्सिन की इंजान की बाद भी खुद को फुलाद का इंसान समझ रहे हैं हमारा है कि हम मौत को दूखा दें देंगे हम 500 साल तक जरूर जिन्दा रहेंगे आमी सुमामी